प्यारे बच्चों, गुड मॉर्निंग। कक्षा चार की अंग्रेजी की कक्षा में हम लोग पढ़ रहे थे Lesson-4 Here and There. इसमें कल हम लोगों ने सब्जेक्ट को जाना कि सब्जेक्ट होता क्या है, कर्ता होता क्या है। आज हम लोग इस कहानी के प्रश्न उत्तर को देखेंगे। जैसा कि आपको पता है, इस कहानी में एक लड़की नीता जो बहुत ही लापरवाह हो रहती है, उसकी कहानी बताई गई है, जिसमें वह अप, अपने वस्तुओं को अपने कमरे में इधर उधर बिखा बिखरा कर रखती है। उसकी दोस्त माला आती है अपना कहानी का किताब लेने के लिए, और जब वो कहानी का किताब मांगती है तो नीता इधर उधर ढूंढती है, नहीं पाती है। फिर माला उसका सहयोग करती है और सभी वस्तुओं को अपने अपने स्थान पर रखने रखना शुरू करती है। उसी में अलमारी में कहानी की किताब मिल जाती है। उसके बाद उसकी मां कमरे में आती है और नीता और माला की तारीफ करती है और उनसे उसके बैग के बारे में पूछती है, फ्रॉक के बारे में पूछती है, उसके जूते के बारे में पूछती है और लास्ट में साफ सफाई देख करके उसकी माँ उसकी काफी सराहना करती है और बताती है कि छोटे सामानों को टेबल पर रखो और बड़े सामानों को अलमारी में रखो। आइए इस पाठ के प्रश्नोत्तर को देखते हैं। कंप्रीहेंशन क्वेश्चन पहला, answer the following question. Answer माने उत्तर दीजिए, the following माने नीचे के, क्वेश्चन माने प्रश्नों के। A, what was Neeta like? What माने क्या, वाज माने थी, नीता नीता, लाइक माने प्रकार की। नीता किस प्रकार की थी? तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? नीता कैसी लड़की थी? लापरवाह, केयरलेस। तो उत्तर हो जाएगा Neeta was careless girl. B, how did Neeta keep her things in the beginning? How माने कैसे, नीता कीप माने रखती थी, हर माने उसकी, थिंग्स माने वस्तुओं को, इन माने में, बिगिनिंग माने प्रारंभ में। प्रारंभ में नीता वस्तुओं को कैसे रखती थी? क्या इसका उत्तर हो जाएगा? Neeta keep her things here and there in the beginning. Full stop. C, what was Neeta searching for? What माने क्या, वाज माने नीता नाम है, सर्चिंग माने खोज रही। नीता क्या खोज रही थी? क्या हो जाएगा? Neeta was searching for story book of Mala.
D, where did Mala find her book? Where माने कहाँ, डिड माला फाइंड, माला नाम है, फाइंड माने पाई, हर माने उसका, बुक माने किताब। माला उसकी किताब कहाँ पाई? तो उत्तर हो जाएगा Mala find her book in the cupboard. किसमें पाई? अलमारी में पाई, in the cupboard. E, why is it necessary to keep our things at their proper place? Why माने क्यों, इज माने है, इट माने यह, नेसेसरी माने आवश्यक, टू कीप माने रखना, आवर माने हमारे, थिंग्स माने वस्तुओं को, एट माने पर, देयर माने उनके, प्रॉपर माने ठीक ठीक, प्लेस माने स्थान पर। यह क्यों आवश्यक है कि वस्तुओं को उनके ठीक ठीक स्थान पर रखा जाए? तो इसका उत्तर हो जाएगा it is necessary to keep our things at their proper place to find them easily. को आसानी से पाने के लिए हमें सही स्थान पर रखना चाहिए। Word power. The words in the toffee describe something or someone in the story. Write their names in the blanks provided below. The word माने शब्द, इन the toffee माने जो नीचे टॉफी दिए गए हैं, डिस्क्राइब माने वर्णन करते हैं, समथिंग माने कुछ, आर समवन किसी के बारे में, इन the story इस कहानी में। They write their names in the blank provided below. उसके नीचे जो खाली दिया गया है उसको उसमें भरना है। तो पहला है स्वीट। स्वीट कौन था, किसके बारे में स्वीट कहा गया? हमें लगता है स्वीट नहीं आया है, तो अच्छा चलिए आगे देखते हैं। ब्लू क्या था? बैग। ब्लैक क्या था? शूज। रेड क्या था? फ्रॉक। स्वीट न तो माला को कहा गया है, न तो नीता को कहा गया है, तो फिर यहां क्या होगा? नथिंग या नन। अगला आ जाइए, language practice. Underline the describing word. Describing word वर्णन करने वाले शब्द, एडजेक्टिव। एडजेक्टिव क्या है? एक डिस्क्राइबिंग वर्ड होता है, विशेषण, विशेषता बताता है किसी चीज की। In the following sentences and write them in your notebook.
यहाँ आया है एडजेक्टिव। एडजेक्टिव माने होता है विशेषण, डिस्क्राइबिंग वर्ड, जो किसी के, किसी चीज का वर्णन करता है, किसी चीज की विशेषता को बताता है, उसे हम कहते हैं विशेषण या अंग्रेजी में एडजेक्टिव। हमें इन सेंटेंस में से एडजेक्टिव शब्द को ढूंढना है, यानी विशेषता बताने वाले शब्दों, शब्दों को ढूंढना है। जैसे A, my red frock is here. My माने मेरा, रेड माने लाल, फ्रॉक माने फ्रॉक, इज माने है, Here माने यहाँ। मेरा लाल फ्रॉक यहाँ है। तो फ्रॉक की विशेषता को बता रहा है रेड, यानी रेड कैसा है फ्रॉक, लाल है। Your yellow box is there. तो यहाँ बॉक्स की विशेषता क्या, बॉक्स कैसा है, येलो है। तुम्हारा पीला बॉक्स वहाँ है। तो कैसा बॉक्स है, पीला। बॉक्स की विशेषता कौन सा शब्द बता रहा है, येलो, पीला। ठीक। A fat man is here. A माने एक, फैट माने मोटा, मैन माने आदमी, इज माने है, Here माने यहाँ। तो फैट आदमी कैसा है, मोटा है, फैट है। तो ये क्या हो गया, कौन सा वर्ड हो गया, एडजेक्टिव हो गया। फिर D, a thin man is there. A माने एक, थिन माने दुबला, मैन माने आदमी, इज माने है, There माने वहाँ। तो यहाँ मैन की विशेषता क्या है, थिन है, वो दुबला है। तो ये क्या हो गया, एडजेक्टिव वर्ड हो गया। My black goat is here. My माने मेरा, ब्लैक माने काली, गोट माने बकरी, इज माने है, Here माने यहाँ। मेरी काली बकरी यहाँ है। तो गोट की विशेषता कौन बता रहा है, ब्लैक शब्द बता रहा है। तो ब्लैक क्या हो गया, एडजेक्टिव हो गया, डिस्क्राइबिंग वर्ड हो गया। या your white ox is there. Your माने तुम्हारा, व्हाइट माने सफेद, ऑक्स माने बैल, इज माने है, There माने वहाँ। तुम्हारा सफेद बैल वहाँ है। तो ऑक्स की विशेषता कौन बता रहा है, व्हाइट। तो ये सब क्या हो गया, white, black, thin, fat, yellow, red, tall, short, ये सब क्या है, ये सारे वर्ड जो है वो है एडजेक्टिव कहे जाते हैं, विशेषण कहे जाते हैं। जो किसी व्यक्ति या वस्तु की विशेषता को बताते हैं जो शब्द, उन्हें हम एडजेक्टिव कहते हैं, उन्हें विशेषण कहते हैं। इन्हें भी हमें जानना चाहिए। अगला देखिए, fill in the blanks using here and there. इसमें खाली स्थान को भरना है, क्या यूज करके, Here और There यूज करके। तो पहला देखिए, पहला क्या है, A, can you go there. Go माने जाएगा तो कहाँ जाएगा, वहाँ जाएगा। क्या तुम वहाँ जा सकते हो? Can you come here, can you come here, क्या तुम यहाँ आ सकते हो। आना है तो Here होगा, जाना है तो There होगा। I wish he would be there with me, मैं आशा करता हूँ कि वह वहाँ मेरे साथ होगा।
D, I would like to be here with you. मैं चाहूंगा यहां तुम्हारे साथ होना। ठीक है, अब है activity, how can you keep your classroom neat and clean. इसके बारे में आप लोगों को अपने से लिखना है कि कैसे आप लोग अपने क्लासरूम को सुंदर और स्वच्छ रख सकते हैं। ठीक है, तो ये सभी प्रश्न उत्तर और गतिविधियों को आप लोग अपनी कॉपी में लिखिएगा। मिलेंगे अगले पाठ के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।